नमस्कार दोस्तों, हम सिक्स क्लास एनसीईआरटी का आज लास्ट जो है जिसका नाम है India climate vegetation and wildlife, यानी कि कहने का अर्थ है कि भारत के जलवायु के बारे में हम लोग जानेंगे, उसका vegetation कैसा है यानी कि वहाँ वनस्पति कैसा होता है और वहाँ के वन्य प्राणी कैसे हैं उसके बारे में हम लोग जानेंगे। हम भारत के संदर्भ में विशेषकर हम जानेंगे। फिर हम देखते हैं क्या क्या हमको इसमें टॉपिक कवर करना है। weather के बारे में यानी मौसम के बारे में हम लोग को कवर करना है कि मौसम क्या होता है। क्लाइमेट के बारे में हमको जानना है यानी कि जलवायु। हम इसमें ये जानेंगे कि मौसम किसे कहते हैं, जलवायु किसे कहते हैं, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। फिर हम लोग क्या जानेंगे, टाइप्स ऑफ weather के बारे में जानेंगे कि weather के कितने टाइप्स होते हैं, vegetation कैसे होता है और vegetation का टाइप्स भी जानेंगे। तो हम शुरू करते हैं। हम सबसे पहले हम देखते हैं क्या, हम क्लाइमेट के पहले हम समझते हैं क्या कि weather क्या होता है। weather हम किसको कहते हैं, weather हम किसे कहेंगे। जैसे देखते हैं डे बाय डे क्या होता है, चेंज होता है, किस चीज़ में चेंज होता है उसको हम देखते हैं। जैसे ये आपका weather हो गया, तो इसमें हम क्या देखते हैं, इसमें हम क्या देखते हैं कि डे टू डे क्या है, एटमॉस्फेयर में चेंजेज होते रहता है। देख रहे हैं कि आज जो है एटमॉस्फेयर कुछ और है, यानी कि वायुमंडल में क्या होता है, चेंज होते रहता है। ये हमारे एटमॉस्फेयर में हम हमेशा देखते हैं कि ये चेंज होता है। जैसे अभी ठंडी है, हो सकता है कि फिर मौसम चेंज हो जाए, हो सकता है कि अभी बहुत ज़्यादा जो है क्या है धूप जो निकला हुआ है, फिर फिर क्या हो कि धूप जो है ख़त्म हो जाए और उसको बादल जो है घेर ले। तो ये सब होता है। देख रहे हैं इस पिक्चर के द्वारा देख रहे हैं कैसे, ये देख रहे हैं यहाँ पे बारिश हो रहा है, तो देखते हैं क्या कि बादल जैसे आया और बारिश होना शुरू हो गया। कभी देखते हैं क्या कि सनलाइट जो है बहुत ज़्यादा रहता है और कुछ देर के बाद देखते हैं कि वो चेंज हो जाता है। कहने का अर्थ क्या है कि weather यानी कि मौसम हम कहेंगे किसे, एग्जैक्ट हम उसको देखते हैं कि मौसम हम किसको कहेंगे। मौसम का अर्थ ये हुआ कि एक ही दिन में हम देख रहे हैं क्या कि इस एटमॉस्फेयर में यानी कि इस वायुमंडल में क्या है कि बहुत सारा चेंजेज हमको देखने को मिलता है, उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम weather कहेंगे। तो weather के बारे में समझ गए होइएगा कि weather हम किसको कहेंगे। और इसी weather को यानी कि इसी मौसम को हम क्या करते हैं, इसी को हम क्या करते हैं, बहुत दिन तक इसका मेजरमेंट करते हैं। जैसे हो सकता है इसको मेजरमेंट करने में हमको 25 या 30 साल लग गया, तो हम क्या करते हैं, इसका मेजरमेंट जैसे एक दिन में क्या हो रहा है, बहुत सारा चेंजेस जो हो रहा है एटमॉस्फेयर में, तो उसको हमने क्या कहा, weather कहा। जो ये एटमॉस्फेयर में जो चेंज हो रहा है उसको हमने weather नाम दिया। फिर उसी weather को क्या करते हैं हम 25-30 साल तक, ऐसे हम समय अपने से कह रहे हैं, बहुत समय तक क्या करते हैं कि उसको हम मेजर करते हैं, तो क्या होता है, ये बन जाता है क्लाइमेट। क्लाइमेट, क्लाइमेट मतलब होता है क्या, जलवायु। जलवायु कहने का अर्थ क्या है कि इतना दिन तक जो है ये आपको टाइम लगता है, यानी कि ये लॉन्गर पीरियड में ये सब होता है। और मौसम क्या है, यानी कि weather डे टू डे होता है। तो weather और क्लाइमेट में डिफरेंस समझ गए, कहेंगे डे टू डे चेंजेस होता है उसको हम weather बोलेंगे। और क्लाइमेट का क्या होता है कि क्लाइमेट में क्या होता है, बहुत समय लगता है और ये सब चेंज जो है किसी जगह विशेष का क्लाइमेट जो है अलग हो जाता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, तो उसको हम क्लाइमेट बोलते हैं। तो इसको हमने समझा। फिर हम देखते हैं क्या हमको क्लाइमेट को समझ गए। हम देखते हैं कि टाइप ऑफ क्या, हम weather को हम देखते हैं, टाइप ऑफ vegetation भी हम देखेंगे। पहले देखते हैं क्या weather जो है तो चार तरह का होता है, विंटर होता है, समर, रेनी और ऑटम। कहने का अर्थ क्या है, शीत ऋतु हो करते हैं। फिर देखते हैं तो हम हॉट weather में क्या देखे हैं, यानी कि समर सीजन हम बोले हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, समर सीजन को क्या बोलते हैं, ग्रीष्म ऋतु बोलते हैं, ग्रीष्म ऋतु। इसमें क्या होता है, हॉट weather रहता है, मौसम क्या रहता है, गर्म रहता है इसमें। और विंटर में क्या होता है, मौसम क्या रहता है, ठंड भरा रहता है मौसम। इसमें क्या रहता है, ठंड रहता है। और इसमें क्या होता है, गर्मी का मौसम होता है। तो हम भारत में ठंड का मौसम यानी कि विंटर सीजन हम कब देखते हैं, दिसंबर से फरवरी तक हम क्या देखते हैं, विंटर का सीजन हम देखते हैं। वहीं हम जब जाते हैं हॉट मतलब समर सीजन में जब जाते हैं तो क्या होता है, हॉट weather हो जाता है, यानी कि गर्मी का मौसम आ जाता है। तो वो मार्च से मई तक का गर्मी का सीजन होता है, जिसमें क्या होता है कि गर्मी जो है बहुत ज़्यादा पड़ता है। तो वो क्यों पड़ता है उसके बारे में भी हम लोग जानेंगे। और फिर जो है साउथ वेस्ट मानसून सीजन, यानी कि इसको रेनी सीजन, वर्षा का ऋतु बोलते हैं। तो वर्षा कब से कब तक होता है वर्षा का, तो हम देखते हैं जून से सितंबर तक हम लोग क्या देखते हैं, वर्षा होता है। और भारत में क्या है, कृषक लोग वर्षा पे ज़्यादा करके निर्भर रहता है। तो ये साउथ वेस्ट में क्या होता है, साउथ वेस्ट कहने का अर्थ क्या है, ये अगर भारत है, ये आपका नॉर्थ हुआ, ये साउथ हुआ, तो क्या बोल रहा है, साउथ वेस्ट। और इधर क्या होता है, इधर वेस्ट होता है, इधर ईस्ट होता है। तो साउथ वेस्ट मतलब इस वाले इलाके में ये साउथ वेस्ट हो गया। साउथ वेस्ट में क्या होता है, रेनी सीजन, इस साइड में क्या होता है, रेनी सीजन होता है, ठीक है। तो ये कब होता है? जून से सितंबर तक। फिर सीजन ऑफ रिट्रीटिंग मानसून होता है ऑटम, यानी कि इसको शरद ऋतु जो हम बोले हैं, तो शरद ऋतु में क्या होता है उसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे भी। तो ये अक्टूबर से नवंबर तक ये सीजन होता है। फिर हम आगे देखते हैं, ये weather के बारे में हमने समझा। फिर हम सीजन में हम क्या समझे हैं, विंटर सीजन हम समझे हैं। तो विंटर सीजन में होता क्या है, विंटर सीजन में क्या होता है, यानी कि शीत ऋतु में क्या होता है, शीत ऋतु इसको बोलते हैं। शीत ऋतु में क्या होता है कि, अ, नॉर्दर्न यानी कि the sun rays do not fall directly in the region. इस रीजन में क्या होता है, डायरेक्ट सन का लाइट जो है नहीं पड़ पाता है, इसलिए क्या होता है यहाँ का टेम्परेचर जो है बहुत ही लो हो जाता है। कहाँ का, तो नॉर्दर्न इंडिया का टेम्परेचर जो है बहुत लो हो जाता है। As a result the temperatures are quite low in northern India. तो ये देख लिए, यानी कि सन का लाइट हमको क्या होता है, डायरेक्ट जो है भारत के नॉर्थ वाले पार्ट में हमको नहीं मिल पाता है, इसलिए क्या होता है यहाँ पे, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे ठंड का मौसम रहता है। समझ गए। तो इसको देखते हैं। फिर हम विंटर के बाद हम क्या, हम समर सीजन के बारे में हम जानेंगे कि समर सीजन हमको क्या, तो इसके जस्ट अपोजिट होगा, यानी कि इसमें लाइट आपको नहीं मिल पा रहा है, सन का लाइट जो है डायरेक्ट नहीं मिल पा रहा है, लेकिन समर सीजन में क्या होता है, डायरेक्ट सन का लाइट आपको मिलता है। देखिए इसको, तो इसमें क्या होता है, हॉट weather सीजन इसको इसलिए बोलते हैं, यानी कि गर्मी का मौसम हम इसलिए बोलते हैं, the sun rays directly fall in this region. इस रीजन में क्या होता है कि सन का लाइट जो है डायरेक्ट आपको पड़ता है, डायरेक्ट आपको पड़ता है। टेम्परेचर बिकम वेरी हाई, उसमें टेम्परेचर क्या हुआ है, लो हुआ है, उसके जस्ट अपोजिट यानी कि विंटर सीजन के अपोजिट क्या हो जाएगा, विंटर, विंटर सीजन के अपोजिट, विंटर के अपोजिट क्या हो जाएगा, समर सीजन हो जाएगा, समर। तो कहने का अर्थ है इसमें टेम्परेचर क्या होता है, इसमें टेम्परेचर क्या होता है, लो हो जाता है, तो इसमें टेम्परेचर क्या होता है, हाई हो जाता है। Hot and dry winds called loo, क्या होता है दिन में, क्या होता है कि यानी कि, अ, क्या होता है दिन में जो पवन बहती है, जो हवा चलती है, जो शुष्क हवा चलती है, जो बहुत ही गर्म एवं शुष्क जो हवा होती है, गर्म एवं शुष्क जो हवा होती है वो चलती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, लू बोलते हैं। ये दिन के समय में चलती है, जिसे हम लू बोलते हैं। ब्लो ड्यूरिंग द डे, यानी कि दिन के समय में लू जो है दिन के समय में ही चलती है। तो क्या होता है कि ये समर सीजन हो गया। फिर हम देखते हैं ये आ, क्या बोलते हैं, रेनी सीजन के बारे में देखते हैं। तो रेनी सीजन क्या है, साउथ वेस्ट। साउथ वेस्ट कहने का अर्थ ये इंडिया का ये पार्ट है, तो ये क्या हुआ, साउथ वाला पार्ट है, और इधर जो है इधर वेस्ट वाला पार्ट होता है। तो साउथ वेस्ट में जो हो रहा है उसके बारे में, the winds blow from Arabian Sea and Bay of Bengal. Arabian Sea इसी साइड में है, अरेबियन सी, और ये हो गया Bay of Bengal, Bay of Bengal, ये हो गया बे ऑफ बंगाल वाला साइड हो गया, और ये हो गया आपका अरेबियन सी वाला ये साइड हो गया। तो क्या कह रहा है ये देखिए, the winds blow from Arabian Sea and Bay of Bengal toward the land. कहने का अर्थ क्या है, बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी के तरफ क्या होता है, टुवर्ड द लैंड, लैंड के तरफ क्या है, यानी कि ये विंड बहती है, ऐसे इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में ये विंड बहती है। द कैरी मॉइस्चर विथ, अब अपने साथ क्या होती है, नमी भी लेकर के जाती है। तो कहने का अर्थ क्या है, रेनी सीजन में क्या होता है, रेनी सीजन में साउथ वेस्ट मानसून जिसको हम बोलते हैं, इसमें क्या होता है कि <clears throat> इसमें क्या होता है, इस मानसून में क्या होता है, बंगाल की खाड़ी एवं अरब सागर से स्थल की ओर क्या होता है कि ये बहती है। ये अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल से स्थल की ओर, यानी कि इस साइड में बहती है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, साउथ वेस्ट मानसून इसको हम बोलते हैं। तो आपने इसको भी समझा। फिर देखते हैं आगे, तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं ऑटम, यानी कि शरद ऋतु। तो इसमें क्या होता है, हमने क्या कहा कि इसके पीछे देखिए, इसको हम क्या बोले हैं, रेनी सीजन में क्या हुआ है कि बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी से इस साइड में क्या हुआ है, जैसे हवा बही है और उसके बाद क्या है, मॉइस्चर भी जो है अपने साथ के गई है, ठीक है। लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें अब अपोजिट हो जाएगा। देखिए इस सीजन में, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, इस सीजन को बोलते हैं रिट्रीटिंग मॉनसून। इसमें क्या होता है, winds moves back from the mainland. Mainland कौन सा है, ये आपका मेनलैंड सब है, ये सब जो है ये मेनलैंड है। और इससे क्या होता है, mainland to the Bay of Bengal, Bay of Bengal है, Bay of Bengal, this is, this is the season of the retreating monsoons, the southern part of India. Southern part किसको, ये, ये साउथ वाला जो पार्ट हुआ साउदर्न पार्ट हुआ। तो southern part of India particularly Tamil Nadu and Andhra Pradesh. तो तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश वाला ये इलाका, ये यहाँ तमिलनाडु और यहाँ आंध्र प्रदेश हो गया। तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश वाला जो इलाका है उसके बारे में, and Andhra Pradesh receive rainfall in this season. इस सीजन में क्या होता है, विशेष करके ये आंध्र प्रदेश हो गया, आंध्र प्रदेश, और ये हो गया आपका तमिलनाडु, तमिलनाडु वाला ये इलाका है। तो ये तमिलनाडु हो गया और ये आंध्र प्रदेश हो गया। तो इसमें क्या होता है कि रेनफॉल जो है यहाँ पे बारिश होता है, यानी कि मेन लैंड से कहाँ जा रहा है। हम रेनी सीजन में क्या पढ़े हैं, रेनी सीजन में पढ़े हैं क्या कि इधर से बे ऑफ बंगाल और, और अरेबियन सी से, यानी कि अरब सागर से और बंगाल की खाड़ी से क्या है इस साइड में। लेकिन इसमें क्या होता है, रिट्रीटिंग मानसून में क्या होता है कि बिल्कुल उल्टा चलने लगता है। इस शरद ऋतु में क्या होता है, पवन स्थल से बंगाल की खाड़ी की तरफ बहने लगती है। फिर से इसको थोड़ा सा समझिए, हम रेनी सीजन में ये समझे हैं कि इस साइड से क्या है, यानी कि बे ऑफ बंगाल और अरब सागर से, बंगाल की खाड़ी और अरब सागर से मेन लैंड के तरफ जो है जा रहा था, पवन बह रही थी और अपने साथ क्या लेकर के, तो मॉइस्चर भी अपने साथ में लेकर के जा रही थी। लेकिन रिट्रीटिंग मानसून में क्या होता है, इस रिट्रीटिंग मानसून में क्या होता है कि मेन लैंड से, यानी कि अब क्या होता है, पवन जो है कहाँ पे, बंगाल की खाड़ी के तरफ जो है बहना, बे ऑफ बंगाल में बहना जो है शुरू हो जाती है। तो इस सीजन से क्या होता है, रेनफॉल होता है, ठीक है। और विशेषकर कहाँ कहाँ होता है, यहाँ ये, ये आपका तमिलनाडु से लेकर के आंध्रा तक जो है, आंध्रा और तमिलनाडु में विशेष करके होता है। तो फिर इसको देखते हैं, रेनफॉल होता है। Monsoon is taken from the Arabic word. Monsoon क्या है, अरबिक वर्ड क्या है, मौसम से लिया गया है, यानी कि अर, अरब का ये वर्ड है, अरबिक वर्ड है क्या, मौसम। मौसम का अर्थ होता है सीजन, यानी कि मौसम जो है एक अरबी वर्ड है। मौसम, मौसम एक अरबी वर्ड है, अरबी, जिसका अर्थ होता है क्या, अर्थ होता है मौसम। इसको समझे, इससे इसको लिया गया है। Due to India location in the tropical region, India क्या है, ट्रॉपिकल रीजन में है, जहां हम पढ़ाए थे कि, अ, टोरिड जोन वाला, ये ट्रॉपिकल रीजन किसको कहते हैं। फिर हम आगे हम पढ़ेंगे ही। Most of the rain is brought by monsoon winds. क्या होता है, रेन जो है और विंड जो है, इसको क्या बोलते हैं, मॉनसून विंड, यानी कि मॉनसून पवने जो है क्या होता है यहाँ पे। अच्छा, एग्रीकल्चर में क्या होता है, ये बहुत ही सहायक होता है। एग्रीकल्चर में क्या सहायक होता है कि इससे क्या होता है, जो बारिश होती है तो बारिश क्या है, यानी कि एग्रीकल्चर अभी भी बारिश पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेड है, तो इसलिए agriculture in India is depend on rain, यानी कि अभी भी क्या है, एग्रीकल्चर जो है किस पे डिपेंडेंट है, रेन पे, यानी कि अच्छी बारिश हुई तो उत्पादकता भी, यानी कि एग्रीकल्चर भी बहुत अच्छा से होता है, इसलिए क्या है, उत्पादन भी बहुत अच्छा से होता है। तो good monsoon means adequate rain, कहने का अर्थ क्या है, अगर इसीलिए अच्छा बारिश होता है तो अच्छा क्या होगा, हमको उपज भी होगा। तो कहने का अर्थ रिट्रीटिंग मानसून के बारे में जाने होंगे। और फिर हम देखते हैं, अब इसको देखते हैं एल्टीट्यूड। एल्टीट्यूड मतलब ऊंचाई पर जाते हैं तो क्या होता है, क्लाइमेट का किस तरह का कंडीशन है हमारे भारत का, वो हम जानेंगे। तो क्या है कि हम देखते हैं जब हम ऊंचाई वाले क्षेत्र पर जाते हैं तो पहले देख लेते हैं the climate of a place is affected by its location, altitude, distance from the sea and relief. हम देखते हैं क्या कि जैसे किसी ऊंचाई पे जाते हैं या समुद्र से जब हम दूर जाते हैं, जैसे समुद्र के पास वाला जो एरिया होगा उसमें और समुद्र से दूर जो होगा वो, जैसे यहाँ पे कोई जगह है, कोई स्टेट है, वहाँ देखिएगा और समुद्र के पास वाला है वो देखिएगा, तो यहाँ क्या होता है, यहाँ का मौसम कुछ और होता है, यहाँ, यहाँ का कुछ और होता है, यहाँ का क्लाइमेट कंडीशन कुछ और होता है, यहाँ का क्लाइमेट कंडीशन कुछ और होता है। डिस्टेंस फ्रॉम सी माने मतलब कहने का अर्थ है कि सी से जितना दूरी होगा वो, एंड रिलीफ मतलब ऊंचा वच, ऊंचा वाला जो जगह है वो, जैसे Jaisalmer and Bikaner in the desert of Rajasthan. Rajasthan के बारे में हम पढ़े हैं, जैसे ये भारत, भारत हुआ तो भारत के इस हिस्सा में यानी कि ये हिमालय जो देखे हैं, नॉर्दर्न प्लेन देखे और नॉर्दर्न प्लेन और इस साइड में हम देखे हैं क्या, यानी कि रेगिस्तान जो देखे हैं ये डेजर्ट, तो वहीं वो राजस्थान वाला ये हिस्सा है। तो राजस्थान में क्या है, राजस्थान यानी कि Jaisalmer and Bikaner in the desert of Rajasthan are very hot. यहाँ क्या होता है, बहुत ही बहुत ज़्यादा यहाँ गर्मी पड़ता है। वाइल द्रास एंड कारगिल, कारगिल क्या है, जैसे यहाँ ये भारत का जो ये हिस्सा है ऊपर वाले, तो इस हिस्से के कारगिल, तो इस हिस्से का बात हो रहा है। तो Dras and Kargil in Jammu and Kashmir are freezing cold. क्या होता है वहाँ पे, वहाँ पे बहुत ही ठंड, बहुत ज़्यादा ठंड रहता है। जम्मू कश्मीर में देखते हैं कि ठंड बहुत ज़्यादा रहता है, वहीं जो है राजस्थान में देखते हैं कि गर्मी बहुत ज़्यादा रहता है। राजस्थान के जैसलमेर और बीकानेर में गर्मी बहुत ज़्यादा है क्योंकि वो डेजर्ट वाला एरिया है, वहाँ रेगिस्तान है। लेकिन वहीं देखते हैं कि द्रास और कारगिल जो जम्मू कश्मीर में है वहाँ पे क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा ठंड पड़ता है। अच्छा, कोस्टल प्लेसेस लाइक मुंबई, जैसे कोस्टल प्लेस में देखिएगा क्या, कोस्टल एरियाज के बारे में जब हम पढ़ाए थे पिछला लेक्चर देखिएगा उसको अच्छा से जानने के लिए। तो हम जब दे-, देखते हैं क्या कि कोस्टल वाले प्लेस में क्या होता है, एंड कोलकाता, जैसे मुंबई और and Kolkata experience moderate climate, वहाँ क्या होता है, वहाँ मॉडरेट यानी कि ना ज़्यादा गर्मी ना ज़्यादा ठंडी रहता है। They are neither too hot nor too cold, वहाँ क्या होता है, ना ज़्यादा गर्मी रहता है ना ज़्यादा ठंडी रहता है, यानी कि वहाँ का क्लाइमेट क्या होता है, वहाँ मॉडरेट रहता है, बिल्कुल मध्यम जिसको बोलते हैं वो। बीइंग ऑन द कोस्ट, ठीक है, this places are a very humid, क्या होता है तो ह्यूमिड तो होना ही है, यानी कि वहाँ पे क्या होता है, चिपचिपा बहुत ज़्यादा रहता है। अच्छा, Mawsynram in Meghalaya receive the world's highest rainfall, और मासिनराम जो है मेघालय के मासिनराम में हम देखते हैं क्या कि सबसे ज़्यादा बारिश होती है, सबसे ज़्यादा रेनफॉल माने वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट रेनफॉल कहाँ होता है, तो मासिनराम में होता है। While in a particular year it might not rain at all in Jaisalmer in Rajasthan, तो राजस्थान के जैसलमेर में क्या है कि बारिश बहुत कम और होती है, नहीं तो न के बराबर होती है, यानी कि वहाँ बारिश जो है बहुत ही कम होता है, जबकि हम मासिनराम में देखते हैं क्या कि सबसे ज़्यादा बारिश होते रहती है। कहने का अर्थ क्या है कि हम अपने भारत के क्लाइमेट को देखें कि हमारे भारत का क्लाइमेट कैसा है।
कहीं पे बहुत ज़्यादा बारिश है तो कहीं न के बराबर है, तो कहीं पे बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो कहीं पे बहुत ज़्यादा ठंड है। तो कहीं पे देखिएगा कि ठंड और गर्मी जो है अपने अनुपात में बहुत ही न ज़्यादा ठंड रहता है न कहीं पे, अ, न नहीं ज़्यादा गर्म रहता है। कहने का अर्थ क्या है कि हम भारत के अलग-अलग पा-, पार्ट्स में क्या देख रहे हैं, जितने भी पार्ट्स हैं वो अलग-अलग जितने भी प्लेस है वहाँ क्लाइमेट कंडीशन जो है भारत में अलग-अलग जगहों का अलग-अलग क्लाइमेट है। अब नेचुरल vegetation के बारे में ज़रा हम जानते हैं कि नेचुरल vegetation होता क्या है, यानी कि प्राकृतिक वनस्पति क्या है। The grasses, shrubs and trees which grow on their own without interference, और यानी कि कहने का अर्थ है बिना इंसान के हस्तक्षेप के, बिना इंसान के बिना अपने आप जो vegetation होता है, यानी कि जो पौधे उगते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, नेचुरल vegetation हम उसी को बोलते हैं। वहाँ पे अपने से जा कर के हम क्या करते हैं, जैसे धान को हम क्या करते हैं अपने से रोपते हैं, गेहूँ अपने से उगाते हैं, मक्का अपने से उगाते हैं। लेकिन बहुत सारा चीज़ है जैसे ग्रासेज है, जैसे क्या है बहुत सारा क्या है घास है, सर्प्स है, कहने का अर्थ है झाड़ी है, बहुत सारा पेड़ है, वो अपने आप उग जाता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, नेचुरल vegetation बोलते हैं। Help from human beings are called natural, यानी कि क्या है, help from human beings are called natural, कहने का अर्थ है vegetation. Different type of natural vegetation are depends on different climate condition, यानी कि कहने का अर्थ क्या है कि डिफरेंट टाइप का क्लाइमेट कंडीशन के अकॉर्डिंग क्या होता है, vegetation होता है। जहाँ पे ज़्यादा ठंडी पड़ता है वहाँ उसी के हिसाब से vegetation होता है, जहाँ पे कम, कम पड़ता है वहाँ पे उसी के हिसाब से। जैसे जहाँ पे बहुत ज़्यादा रेनफॉल होता है वहाँ देखेंगे कि वहाँ जो है अलग होता है, वहाँ पेड़ पौधे के प्रजाति में भी हमको अलग देखने को मिलता है। जैसे हम देखते हैं क्या यहाँ क्या है, vegetation of India can be divided into five type. अब हम vegetation हम देखते हैं पांच तरह का vegetation इंडिया में होता है, वो हम देखते हैं वो क्या है उसको भी हम देखते हैं। Tropical evergreen forest, tropical deciduous forest, thorny bushes, mountain vegetation and क्या देखते हैं मैनग्रोव में क्या है उसको भी हम देखेंगे, थ्रोनी बुशेज देखेंगे। तो हम देखते हैं कि ये सब क्या-क्या है। कहने का अर्थ क्या है, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट मतलब सदाबहार वन होता है, पतझड़ वन होता है, कटीली झाड़ियाँ होती है, ये सब के बारे में और, और मैनग्रोव होते हैं उसको बारे में। और ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट किसे कहते हैं, इसको हम एवरग्रीन फॉरेस्ट भी बोलते हैं। तो इसमें क्या होता है इसको हम समझते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं, उष्णकटिबंधीय वन भी उसको बोलते हैं। ट्रॉपिकल मतलब क्या होता है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा सनलाइट देखते हैं। In in the areas which receives heavy rainfall they are so. यहाँ क्या होता है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में क्या होता है, बहुत ज़्यादा बारिश होता है। तो बहुत ज़्यादा बारिश होने की वजह से क्या होता है, सनलाइट जो है यहाँ नहीं पहुँच पाता है ग्राउंड पे। तो इसको देखते हैं, dense the sunlight does not reach the ground call evergreen forest. तो हम देखते हैं क्या, जहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होता है वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे नमी भी होगा, तो वहाँ नमी होगा और वहाँ जो है वहाँ तो पानी हमको बहुत अच्छा मात्रा में मिलता है, तो पत्ती क्या होगा, चौड़ा चौड़ा हमको पत्ती भी मिलेगा। तो इससे क्या होता है, सन का लाइट जैसे आया इस फॉरेस्ट में क्या होगा कि यहाँ सन का लाइट आ रहा है, पड़ रहा है, लेकिन क्या होता है, सन का लाइट जो है ग्राउंड तक नहीं जा पाता है। सन का लाइट क्या है, ऊपर ही यानी कि इस छतरी पे रह जाता है। छतरी कहने का अर्थ क्या है, इस पेड़ के पत्तों पे रह जाता है। तो यही कह रहा है dense that sunlight does not reach the ground called evergreen forest, इसलिए इसको सदाबहार वन भी बोलते हैं। तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट को क्या बोलते हैं, सदाबहार वन। सदाबहार क्यों बोलते हैं, सदाबहार वन। तो सदाबहार वन हम इस इसे क्यों बोलते हैं कि यहाँ पे क्या होता है कि सन का लाइट पड़ रहा है, सन का लाइट तो पड़ता ही है, यहाँ बारिश बहुत ज़्यादा हो रहा है, जिससे क्या है कि इतना ज़्यादा यहाँ, यहाँ का पतिया जो है इतना डेंस रहता है कि सनलाइट जो है ग्राउंड तक नहीं पहुँच पाता है। जैसे आप देखिएगा महोगनी, इबोनी और रोजवुड जो है ये सब क्या है, ये सब पेड़ है, ठीक है। ये बहुत ही घने पेड़ होते हैं, ये देख सकते हैं, यहाँ देख रहे हैं, बिल्कुल ऐसे होता है। जैसे ये किस इलाके में होता है, अंडमान निकोबार आइलैंड पे जब देखिएगा, अच्छा parts of north east states में देखिएगा, नॉर्थ ईस्ट में जब जाइएगा, नॉर्थ ईस्ट में जब जाइएगा इस साइड में, तो, तो इस सब साइड में जाइएगा तो आपको क्या है, ये देखने को इस तरह का फॉरेस्ट देखने को मिलेगा। In narrow strip of the western slope of the Western Ghat, Western Ghat में भी जाइएगा, वेस्टर्न घाट हम पढ़ाए थे कि किस साइड में वेस्टर्न घाट है, तो ये वेस्टर्न घाट में जाइएगा तो आप पिछला लेक्चर देखिएगा तो ये सब समझ में आएगा आपको। तो वेस्टर्न घाट में जब जाइएगा तो हमको ये सब देखने को मिलता है। होम ऑफ द फॉरेस्ट कहने का अर्थ क्या है, इसको सदाबहार वन क्यों बोलते हैं कि ये क्या है, एक टाइम में अपनी पत्तियां जो है नहीं गिराती है। इसमें क्या होता है, ये क्यों सदा हरा भरा रहता है, ये अलग अलग मौसम में क्या होता है, ये अपना पत्तियाँ गिराती है। जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पेड़ है, यहाँ बहुत सारा पेड़ है। अब क्या होता है कि इसका पत्ती कुछ गिरा, इसका पत्ती फिर कुछ गिरा, तब तक इसमें फिर नया पत्ती आ जाता है। फिर जो है यहाँ पे लीफ देखिएगा फिर दूसरा आ गया। तो कहने का अर्थ क्या है, एक बार जब पूरा पत्ती जब तक झड़ता नहीं है तब तक ये पत्ती की विहीन नहीं होगा, यानी कि पत्तियों से पूरा जो है लदा हुआ रहेगा। कुछ पत्ती गिरा, कुछ इसमें का पत्ती गिरा, कहने का अर्थ है फिर नया पत्ती किसी में निकला। तो इसलिए क्या होता है, यहाँ बिल्कुल हरा भरा रहता है, इसलिए इसको हम सदाबहार वन भी बोलते हैं। तो आप समझ गए। और वर्ष के क्या है, अलग-अलग समय में वृक्ष क्या है, अपनी पत्तियां गिराती है, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, सदाबहार वन बोलते हैं। अब दूसरा हम क्या देखते हैं, यानी कि ट्रॉपिकल डेसिड्यूअस फॉरेस्ट। इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रॉपिकल डेसिड्यूअस फॉरेस्ट। इसमें क्या होता है कि देखिएगा क्या, इसमें पत्तियां जो है गिर जाती है। इसको हम पतझड़ वन भी बोलते हैं। इसको पतझड़ वन, पतझड़, पतझड़ वन भी बोलते हैं। तो पतझड़ वन क्यों बोलते हैं इसको, इसको देखते हैं। In a large part of our country we have this type of forest, यानी कि हमारे भारत में क्या है, बहुत बड़े एरिया में हम इस फॉरेस्ट को यानी कि पतझड़ वन देखने को मिलता है। These forest are also called monsoon forest, इसको मानसून फॉरेस्ट भी बोलते हैं। दे आर लेस डेंस, ये क्या होता है, पत्ती तो क्या होता है, एक मौसम होता है जिस पार्टिकुलर उस मौसम में क्या होता है, पत्ती इसका झड़ जाता है। पतझड़ का मौसम आया, उस मौसम में क्या होता है, ये सब पत्ती पत्तियां जो है गिर जाती है, और गिरने के बाद में क्या होगा कि बिल्कुल खाली हो जाता है। तो इसलिए डेंस नहीं रहता है, इसका, इसकी पत्तियां क्या है, डेंस नहीं रहती है। They shed their leaves at a particular time of this year, यानी कि particular time of this year, साल के एक ऐसा समय आता है, उस समय में क्या होता है, उस मौसम में पत्तियां क्या हो जाती है, इसकी झड़ जाती है। ठीक है। Important tree of this forest are sal, teak, peepal, neem और शीशम। इस सबको देखते हैं कि क्या होता है, इसकी पत्तियां जो है यानी कि ये मौसम, इसलिए इसको पतझड़ मौसम भी बोलते हैं। पत्ता क्या होता है, झड़ जाता है बिल्कुल। जैसे बिहार में भी अपने देखते हैं शीशम बहुत बड़े पैमाने पे, नीम भी होता है, पीपल होता है। तो उसमें क्या होता है कि पत्तियां जो है गिर जाती है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, ट्रॉपिकल डेसिड्यूअस फॉरेस्ट, यानी कि पतझड़ इसको मौसम हम बोलते हैं, ठीक है। तो हम इसमें देखते हैं क्या कौन कौन जगह पे ये पाया जाता है, यानी कि फाउंड इन मध्य प्रदेश में पाया जाता है, उत्तर प्रदेश और बिहार में ये पाया जाता है। कौन कौन चीज़ पाया जाता है? पीपल, नीम, शीशम, साल, टिक, ये सब आपको पेड़ पाया जाता है। फिर जो है झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और भी बहुत सारे, यानी कि महाराष्ट्र के कुछ पार्ट्स में भी ये पाया जाता है। तो ट्रॉपिकल डेसिड्यूअस फॉरेस्ट के बारे में हम लोग देखें। फिर हम देखते हैं क्या, अब थ्रोनी वूसेज के बारे में हम लोग देखते हैं। ये डेजर्ट एरिया में होता है। थ्रोनी वूसेज मतलब कटीली झाड़ियाँ इसको बोलते हैं, कटीली, कटीली झाड़ियाँ भी इसको बोलते हैं, कटीली झाड़ियाँ। तो कटीली झाड़ियाँ में क्या होता है कि this types of vegetation is found in dry area of the country. क्या होता है ड्राई एरिया में? अब देखिए हम देखते हैं जैसे ये कांटा है, इस ये कांटा क्यों निकल जाता है कि इस रीजन में क्या होता है, पानी इसको पर्याप्त नहीं मिल पाता है। जहाँ पे पानी मिल रहा था वहाँ पे पत्तियाँ क्या है, बड़ी बड़ी पत्तियाँ हो जाती है, लेकिन जहाँ पानी नहीं मिलता है तो पानी की कमी की वजह से क्या होता है कि ये कांटे निकल आते हैं, ठीक है। जिससे क्या होता है कि बहुत ही कम मात्रा में, यानी कि बिना पानी का भी काम चल जाता है। इसलिए यहाँ पे देखिए द लॉस ऑफ वाटर क्या होता है कि ये पानी को, ये क्या होता है, पानी की कमी की वजह से क्या होता है, ये कांटे निकले हुए रहते हैं, यानी कि बिना पानी का भी इस, इस पेड़ पौधे को काम चल जाता है, यानी कि ये छोटा-छोटा झाड़ी जो होता है उसका काम चल जाता है बिना पानी का भी। Important and are found in the state of Rajasthan. Rajasthan में जैसे देखिए, राजस्थान में डेजर्ट जो एरियाज है उसमें ये सब, जैसे पंजाब है, Haryana, eastern slope of Western Ghat and Gujarat, ये इस सब जगह पर क्या है, जहाँ भी रेगिस्तानी इलाके हैं, जहाँ पे भी रेगिस्तान टाइप का कहीं बना हुआ है, जहाँ पे पानी का कमी है, वहाँ जो है ये सब आपको देखने को मिलता है। कौन कौन? तो कैक्टस मिलता है, कैक्टस देखे होइएगा, खैर देखे होइएगा, बबूल, कीकर, नागफनी का पौधा, ये सब देखे होइएगा। तो ये सब क्या है, थ्रोनी बुशेज है। अब माउंटेन vegetation यानी कि पर्वतीय पर्वतीय वनस्पति के बारे में हम लोग जानेंगे कि पर्वतीय वनस्पति क्या होता है। पर्वतीय वनस्पति हम किसको बोलते हैं, इसको थोड़ा देखते हैं। According to the variation in height, यानी कि कहने का अर्थ क्या है, पर्वत यानी पर्वत का अर्थ ही होता है क्या, जहाँ ऊंचाई है। हम पिछले लेक्चर में इसको कवर किए हैं अच्छे से थोड़ा। ये वनस्पति हम क्या कहते हैं कि यानी कि समुद्र तल से क्या है 1500 से, कहने का अर्थ क्या है 1500 से 2500 मीटर से क्या है 2500 मीटर के बीच पेड़ों का आकार विशेषकर क्या होता है, शंकु के आकार का होता है। ठीक है, ये पर्वतीय वनस्पति में ये होता है। क्या है, समुद्र तल से क्या है 1500 मीटर से 2500 मीटर तक इसका क्या होता है, ऊंचाई होता है, जिसमें ये पेड़ पौधे पाया जाता है। ठीक है, इसमें जैसे चीड़ है, देवदार है, यहाँ पे पाइन है। ठीक, इस तरह के पेड़ जो है हमको इसमें मिलते हैं। अब हमको मैनग्रोव के बारे में पढ़ना है। मैनग्रोव वनस्पति क्या होता है, फॉरेस्ट क्या होता है, मैनग्रोव फॉरेस्ट यानी कि मैनग्रोव फॉरेस्ट हम किसको बोलते हैं, इसको हम देखते हैं। ये खारे पानी में ज़्यादा करके होता है, सलाइन वाटर में होता है। This forest can survive in saline water, यानी कि खारे पानी में क्या होता है, ये मैन मैनग्रोव फॉरेस्ट होता है, यानी कि इसका पेड़ कहाँ पे, सलाइन वाटर में, खारे पानी में होता है। They are found mainly in Sundarban. देखिएगा अब पिछला लेक्चर देखिएगा तब इसको और अच्छे से समझिएगा। They are found mainly in Sundarban in West Bengal and Andaman Nicobar island. Andaman Nicobar island जो है वहाँ पौधा मिलता, पेड़ मिलता है। ठीक है, सुंदरी जिस पेड़ का नाम है सुंदरी, वो पेड़ मिलता है। ठीक है, ट्रीज इन इसी मैनग्रोव फॉरेस्ट में आपको सुंदरी एक पादप है जिसको हम, उसका नाम क्या है, सुंदरी। सुंदरी एक पेड़ मिलता है, उसी पेड़ के वजह से क्या है, सुंदरबन डेल्टा भी हम लोग जानते हैं, और सुंदरबन का नाम क्या है, इस सुंदरी पादप के वजह की, यानी कि सुंदरी प्लांट के वजह से इसको हम क्या बोलते हैं, सुंदरबन बोलते हैं। ठीक है, forest after which Sundarban has been named, कहने का अर्थ है कि इस फॉरेस्ट का नाम सुंदरबन क्यों पड़ा है कि वहाँ सुंदरी पेड़ जो मिलता है उस पेड़ के वजह से, यानी कि सुंदरी जो पेड़ उस फॉरेस्ट में मिलता है, उस जंगल में मिलता है, इस पादप का नाम क्या है, इस प्लांट का नाम क्या है, सुंदरी, जिससे क्या है उस इसको सुंदरी वन भी बोलते हैं।
तो समझ में आ गया मैंग्रोव फॉरेस्ट हम किसको बोलते हैं, विशेषकर ये सलाइन वाटर में, west of Bengal, Andaman and Nicobar island. ठीक है, अब हम देखते हैं वाई आर फॉरेस्ट नेसेसरी, हमको जंगल क्यों जरूरी होता है भाई? जंगल का, जंगल से क्या है, तो सबसे ज़्यादा तो जरूरी होता है जंगल का, यानी कि पेड़ पौधे अगर नहीं रहते तो हम लोग सर्वाइव नहीं कर पाते, लाइफ को हम लोग नहीं जी पाते। क्यों कि हमको पेड़ पौधे से ऑक्सीजन मिलता है, हम लोग जो कार्बन डाइऑक्साइड जो रिलीज करते हैं, जो हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं हम लोग, तो क्या होता है पेड़ पौधे उस कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं। ठीक है, यानी कि हमारे लिए जो है, हम जो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं वो पेड़ पौधे लेते हैं, और पेड़ पौधे जो हमको ऑक्सीजन प्रदान करते हैं वो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। यहाँ तक कि हम आग भी जलाते हैं तो बिना ऑक्सीजन की उपस्थिति में हम आग को नहीं जला सकते हैं। तो forest are very useful for us, यानी कि फॉरेस्ट क्या है हमारे लिए, वन क्या है, बहुत ही लाभदायक होता है। Plants release oxygen that we breathe and absorb carbon dioxide. Plants क्या रिलीज करता है, ऑक्सीजन रिलीज करता है और वो कार्बन डाइऑक्साइड लेता है, CO2। यानी कि हम लोग जो छोड़ते हैं वो क्या है, वो पेड़ पौधे लेते हैं, और पेड़ पौधे जो ऑक्सीजन छोड़ते हैं हम लोग लेते हैं। तो observe carbon dioxide, the roots of the plants bind the soil. क्या करता है, प्लांट्स का जो रूट है, जड़, ये जैसे प्लांट हुआ, ये जो उसका जड़ होता है प्लांट का, वो क्या करता है, सॉइल को यानी कि मृदा को बांधे हुए रहता है, मिट्टी को क्या करता है, बिल्कुल बांध के रखता है। दस द क्या है, दे कंट्रोल सॉइल इरोजन, यानी कि अपरदन जो सॉइल जो होता है इरोजन होने से, अपरदन होने से, अपरदन हम पिछली क्लास में हम पढ़ाए थे, अपरदन किसे कहते हैं, क्या होता है कि वहाँ का मिट्टी क्या है, एक जगह से दूसरे जगह जाने लगता है, उसको साधारण भाषा में समझिए उसको हम अपरदन बोलते हैं। तो क्या होता है, सॉइल जो है इरोजन होने लगता है, उससे भी यानी कि मिट्टी के कटाव को भी क्या करता है, ये पेड़ पौधे के द्वारा जो है बचाया जाता है। वन से क्या मिलता है, जैसे लकड़ी हमको वन से ही मिलता है, जिससे हम लोग क्या करते हैं, फर्नीचर बनाते हैं और बहुत सारा चीज़ों का निर्माण होता है। जैसे हमको क्या होता है, मेडिसिनल प्लांट भी है, जैसे नीम, नीम हुआ मेडिसिनल प्लांट, और हम क्या करते हैं जैसे तुलसी, बहुत सारा प्लांट जो है जो मेडिसिनल प्लांट होता है जिससे दवा बनाया जाता है। जैसे हनी भी, मधुमक्खी क्या करती है, किसी ना किसी पेड़ पौधे से ही फूल पत्ती पेड़ पौधे पीते होता है, उससे क्या होता है, वो हनी जो है उसी से तैयार होता है। कहने का गम भी तैयार होता है। ये बहुत सारा चीज़ जो है क्या होता है, प्लांट से तैयार होता है। तो कहने का अर्थ है और बहुत सारा प्लांट मिलता है तभी तो फॉरेस्ट का निर्माण होता है। Forests are the natural habitat of wildlife, यानी कि वाइल्ड लाइफ के लिए, यानी कि वन्य प्राणी के लिए क्या है, फॉरेस्ट ही क्या है, उसका हैबिटेट है, उसका आवास है। Natural vegetation has been destroyed to a large extent because of the reckless cutting of trees and make people aware of the importance of trees. कहने का अर्थ क्या है, इंसान अपने जो है आ, क्या कहते हैं, अपने सुख सुविधाओं के लिए क्या कर रहा है, पेड़ का बहुत ज़्यादा कटाई करता है। उस कटाई को क्या करना चाहिए, हम लोगों को रोकना चाहिए, क्योंकि अगर पेड़ पौधे ही नहीं होंगे तो ऑक्सीजन हमको कहाँ से मिलेगा। ऑक्सीजन के साथ साथ हमको ये बहुत सारा चीज़ भी हमको मिलता है। हमको यहाँ तक कि न दवा मिल पाएगा, न हमारे लिए सोने का जो भी क्या कहते हैं, जो भी फर्नीचर वगैरह, बहुत सारा चीज़ जो हमको ऐसे भी नहीं मिल पाएगा। बिना पेड़ पौधे के हम लोग जो है अपने लाइफ को सर्वाइव ही नहीं कर पाएंगे, यानी कि एक तरह से पेड़ पौधे हैं तो हम लोग हैं। तो we can have special programs like Van Mahotsav. Van Mahotsav जो प्रोग्राम है उसके माध्यम से, यानी कि कहने का अर्थ क्या है, to involve more people in making our earth green. कहने का अर्थ क्या है कि हम लोग जो है जितने भी इंसान हैं, हम लोगों को क्या करना चाहिए कि ये सब प्रोग्राम में बिल्कुल हिस्सा लेना चाहिए और इस पर ध्यान देना चाहिए कि पेड़ कम से कम कटे, यानी कि बिना पेड़ पौधे के इंसान का लाइफ जो है सर्वाइव नहीं है। अब वाइल्ड लाइफ के बारे में थोड़ा सा हम जानते हैं, वाइल्ड लाइफ क्या है के बारे में हम लोग जानते हैं थोड़ा अच्छा से। तो, तो ये क्या है, ये टाइगर है। Tiger is our national animal. हमारा नेशनल एनिमल कौन है, यही है tiger. It is found in various part of this country, the country. यानी इसके बारे में हम लोग जानते हैं। गिर कहाँ है, गुजरात में आपको पड़ता है, गुजरात रीजन में जब आप जाइएगा, ये भारत का ये गुजरात वाला ये हिस्सा है, आप गुजरात में जाइएगा तो गिर क्या है, फॉरेस्ट है, गिर वन है, तो ये जो गुजरात में मिलता है। Gir forest in Gujarat is the home of Asiatic lion, यानी कि एशिया का, यानी कि एशियाइन, एशियाई जो एशियाई जो लायन है उसका क्या है, ये घर है, ठीक है। गिर के, गिर कहाँ पड़ता है, गिर फॉरेस्ट तो गुजरात में पड़ता है, ठीक है। Elephants and one horns rhinoceros roams in the forest of Assam. Assam में देखिएगा क्या, आसाम में एक सींग वाले जो ये गैंडा देखते हैं, एक सींग रहता है, उस गैंडे को क्या है आप ये असम में पाया जाता है ये राइनोसेरस, ठीक है। Elephant are also found in Kerala and Karnataka. Camel and wild ass are found in the Great Indian Desert में देखिएगा क्या मिलता है ग्रेट इंडियन डेजर्ट में, कैमल आपको मिलेगा। और केरला और कर्नाटका में क्या मिलता, अ, मिलता है आपको, एलिफेंट मिलता है, ठीक है। रेस्पेक्टिवली वाइल्ड गोट, स्नो, देख लीजिएगा, लियोपोर्ड, बियर, ये सब जो है find in the Himalayas region में ये सब मिलता है। कहने का अर्थ क्या है पहले ये समझ लीजिए कि भारत के अन्य अलग-अलग जगह में देखते हैं कि अलग-अलग जगह में क्या है, अलग-अलग पशु पक्षी और जितने भी जानवर है वो आपको मिलता है। तो इस चैप्टर में हमको ये देखने को मिला कि हम देखते हैं कि भारत के अलग-अलग जगह में क्लाइमेट कंडीशन के अकॉर्डिंग जो है तरह-तरह के जानवर मिलते हैं, तरह-तरह की वनस्पतियाँ हैं और वहाँ के लोगों का यहाँ तक कि रहन सहन यानी कि, अ, अ, आपका कल्चर पर भी बहुत ज़्यादा जो है आप डिफरेंट देखने को मिलता है।